नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, रोज की तरह आज भी दैनिक रोजगार समाचार 11 अप्रैल के आपके लिए लेकर मैं आ गया हूँ और इसमें बहुत सारी न्यूज़ है, जैसे कि LT grade के बारे में बात करेंगे पहले। LT grade की ज्वाइनिंग और रिजल्ट के लिए मोर्चा का twitter abhiyan आज से शुरू हो जाएगा, शाम को छः बजे से लेकर सात बजे तक बोला गया है सभी को ट्वीट करने के लिए, लेकिन क्या यह उचित है, इस पर डिस्कस करेंगे। डिग्री कॉलेज प्रचार लिखित परीक्षा फिर स्थगित हो गई है। नए सत्र में पीएचडी के प्रवेश में संशय है। कोरोना राहत के एक हज़ार रुपये के लिए सरकारी कर्मचारी के परिवार की महिला बनी मजदूर। समाज में ऐसे लोग भी हैं जो इस तरह की भी हरकत करते हैं। लॉकडाउन में PF का पैसा निकालने की मची होड़। तो दोस्तों, इन सभी मुद्दों पर चर्चा करते हैं, शुरुआत करते हैं वीडियो की। दोस्तों, कल मैंने एक विकी खान जी का मैसेज आप लोगों को दिखाया था। ये मैसेज आया है जिसमें ये लिखा गया है कि 11 से 20 अप्रैल तक एक twitter abhiyan चलाया जाएगा और आज से ही शुरू हो जाएगा ये twitter abhiyan आप लोगों का। और इसमें जो है छः बजे से सात बजे तक ट्वीट करना है, तीन लोगों को ट्वीट करना है, मुख्यमंत्री जी को, अध्यक्ष जी को और एसएसपी वाराणसी को। तो दोस्तों, मुद्दा ये है कि क्या ऐसे टाइम पे जब पूरा विश्व कोरोना से लड़ रहा है, भारत में लॉकडाउन है, ऐसे समय में क्या इस मुद्दे को उठाना कि हमारा रिजल्ट जारी करो, हमारी ज्वाइनिंग दो और उसके लिए ट्वीट करना क्या उचित समय है ये, या इसके लिए अभी हमें इंतज़ार करना चाहिए कि जब ये कोरोना संकट टल जाए उसके बाद ये कार्रवाई शुरू की जाए, या फिर लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद ये कार्रवाई शुरू की जाए। इस पर आप लोगों के कमेंट आमंत्रित हैं और आप लोग क्या सोच रहे हैं, क्या आप ट्वीट करने जा रहे हैं या फिर आप ट्वीट नहीं करेंगे। अगली न्यूज़ दोस्तों है, डिग्री कॉलेज प्राचार्य की लिखित परीक्षा फिर टल, टल गई। यह परीक्षा भी अपने आप में एक विवाद हो चुकी है। 290 पद भरे जाने हैं डिग्री कॉलेजों में और यह परीक्षा चौथी बार टली है। पहली बार ये दिसंबर में प्रस्तावित थी, तब नहीं हुई। उसके बाद 1 मार्च की डेट दी गई, फिर नहीं हुई और उसके बाद 29 मार्च की डेट दी गई, वो भी पोस्टपोन की गई। 19 अप्रैल की डेट निर्धारित की गई। अब यह परीक्षा फिर से पोस्टपोन हो गई। अगली डेट कोई दी नहीं गई है। अगली डेट जब दी जाएगी तो उसके बारे में आपको अवगत करा दिया जाएगा। अगली न्यूज़ है, नए सत्र में पीएचडी के प्रवेश पर संशय। इलाहाबाद विश्वविद्यालय एवं संबद्ध कॉलेजों में नए शैक्षणिक सत्र में पीएचडी में प्रवेश को लेकर संशय की स्थिति है, क्योंकि इस सत्र में क्रेंट को लेकर अभी तक कोई तैयारी नहीं हुई है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रवेश प्रकोष्ठ की ओर से प्रवेश परीक्षा के लिए 25 मार्च को जारी विज्ञापन में क्रेट का जिक्र नहीं था।
और इलाहाबाद विश्वविद्यालय के वाणिज्य संकाय में अभी तक मौजूदा सत्र का पीएचडी में प्रवेश नहीं हो सका है। वहीं पहली बार कॉलेजों में इसी सत्र से पीएचडी में प्रवेश शुरू हुआ है। कुछ कॉलेजों के कुछ ही विषयों में अभी तक पीएचडी में प्रवेश हुआ है। सूत्रों का दावा है कि जब मौजूदा सत्र में दाखिले नहीं हो सके हैं तो ऐसे में नए सत्र में प्रवेश को लेकर संशय है। अगली न्यूज़ पे आते हैं। देखिए, ये देखिए एक अजीब गरीब मामला है। एक हज़ार रुपये के के लिए सरकारी कर्मी की परिवार की महिला बनी मजदूर। एक हज़ार रुपया सरकार दे रही है उन लोगों के लिए, उन महिलाओं के लिए जिनके पास कोई सहारा नहीं है। कोरोना के टाइम जब लॉकबंदी है, पूरी लॉकडाउन है पूरा देश, तो उनको अपना पेट भरने के लिए, जीवन यापन करने के लिए दी जा रही दी जा रही है यह राशि। लेकिन आदमी पैसे के लिए कितना लालची हो जाता है कि एक हज़ार रुपया एक छोटी सी रकम है, एक सरकारी कर्मचारी के परिवार की महिला जो है मजदूर अपने आप को साबित करके ये पैसा लेना चाह रही है। ऐसे लोग भी समाज में पड़े हुए हैं। लॉकडाउन में PF निकालने की होड़, तो लॉकडाउन के टाइम पे जो प्रधानमंत्री जी ने बोला था कि जो रियायतें दी गई थी उसमें PF का पैसा भी निकाल सकते थे तीन महीने का, या फिर तीन महीने का वेतन, या फिर उसमें जो मिनिमम होगा तीन महीने के वेतन या ट्वेंटी फाइव परसेंट कुछ था ऐसे, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं इस समय कितना था निकालने का। तो इसमें काफ़ी होड़ मच गई है और जो जानकारी मिल रही है उसके अकॉर्डिंग ईपीएफओ ने इस दौरान 10 दिन से भी कम समय में एक लाख सैंतीस हज़ार क्लेम का निपटारा किया है। एक लाख सैंतीस हज़ार जो क्लेम किए थे उसका उन्होंने निपटारा कर दिया है और दो सौ उनहत्तर करोड़ रुपए PF धारकों के खाते में डाले गए हैं, जो पैसा ये निकालना चाह रहे थे। और 11 दिन में 4 लाख लोगों ने रकम निकालने का आवेदन किया। 10 दिन में एक लाख सैंतीस हज़ार क्लेम का निपटारा किया गया। जो राहत पैकेज जारी किया गया था, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, कोई भी व्यक्ति, अभी मैं कह रहा था जो आपसे, सेवेंटी फाइव फीसदी या फिर तीन महीने का सैलरी के बराबर रकम निकाल सकता है। सेवेंटी फाइव परसेंट जो PF है उसका सेवेंटी फाइव परसेंट या तीन महीने की सैलरी। अगर तीन महीने की सैलरी आपकी सेवेंटी फाइव परसेंट से कम है तो आप तीन महीने की सैलरी निकालेंगे। अगर सेवेंटी फाइव परसेंट आपको तीन महीने की सैलरी से कम है तो वो अपने वो निकालेंगे, जो भी कम होगा वो निकाल लिया जाएगा। तो सेवेंटी टू आवर्स में इस तरह के केस का निपटारा किया जा रहा है। तो जिसको ज़रूरत है बस वही लोग निकालें। इतनी ज़्यादा महामारी नहीं मची हुई है कि बिल्कुल सब कुछ शट डाउन ही हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। कोरोना की जंग जीत जाएंगे हम लोग कुछ समय में। और इसके बाद एक ये पिक्चर देखिए, बार बार सोशल मीडिया से रिक्वेस्ट की जा रही है कि किसी को कुछ देते समय उसकी सेल्फी ना लिया जाए। यहाँ पर तीन तीन लोग सेल्फी ले रहे हैं, एक राशन सामग्री थोड़ी सी किसी को देते हुए। तो संवेदना जो है लोगों की, आजकल पॉपुलैरिटी के लिए लोग ये काम करते हैं। जैसे ऐसा लगता है कि सेल्फी ले रहे हैं, पिक्चर ले रहे हैं, कहीं ना कहीं उसको पोस्ट करने के लिए, तो काम दिखावे के लिए कर रहे हैं या फिर वास्तव में किसी की सहायता करना चाह रहे हैं। अगला आदमी इतना मजबूर हो जाए कि वो लेना ही छोड़ दे शर्म के मारे, तो इस तरह की हरकत ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। और कोरोना से लड़ने के लिए सभी को एक साथ आना पड़ेगा। तो दोस्तों ये थी आज की अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।